हेलो फ्रेंड्स, आज हम शुरू करने वाले हैं हमारा पोस्टल जो VOLUME6 है इसका PART - 1। तो आज हम ये वाला पढ़ने वाले हैं, हम इसको ब्रीफ में पढ़ेंगे, उसके बाद हम इसके भी इंपॉर्टेंट जो एमसीक्यू होंगे वो करेंगे, ठीक है। अभी हम जितना भी पढ़ चुके हैं वो हमने सारा ब्रीफ में पढ़ा है, कुछ भी उसमें से छोड़ा नहीं है। तो इसके बाद हम, इसके बाद जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ होंगे सभी टॉपिक्स के हम दोबारा से करेंगे ताकि आपको रिवाइज भी हो जाए और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके क्वेश्चंस हैं वो एक बार आपको फिर से कवर करवा दें, ठीक है। तो आज हम शुरू करते हैं हमारा VOLUME 6 PART नंबर इसका 1, memorandum of distribution of work, काम बांटने का ज्ञापन। तो ये रूल नंबर 4 है हमारा memorandum of distribution of work. In office where there are one or more assistants, तो ऐसे ऑफिस जहाँ पर एक या एक से अधिक असिस्टेंट्स होते हैं, सहायक होते हैं, post master submit memorandum of distribution of work for approval superintendent. तो जो पोस्ट मास्टर होता है वो एक मेमोरेंडम, वो एक ज्ञापन सौंप सकता है। किसको सौंपता है वो? सुपरिटेंडेंट को अप्रूवल के लिए सौंप सकता है। फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क, काम को बांटने के लिए वो एक ज्ञापन सुपरिटेंडेंट को अप्रूवल के लिए सौंप सकता है। मेमोरेंडम कंटेन्स, अब जो मेमोरेंडम वो ज्ञापन जो होगा वो भेजेगा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क वाला जो मेमोरेंडम होगा उसमें होगा क्या क्या, designation, hours of their attendance, duties assigned of officials employed in each branch of his office. तो उसके ऑफिस की जितनी भी ब्रांचेज होगी उसमें काम करने वाले जो एम्प्लॉयज़ होंगे उनके designation, hours of their attendance और साथ में उनको क्या क्या ड्यूटीज़ असाइन की गई हैं, वो क्या क्या काम करते हैं, तो जो मेमोरेंडम होगा उसमें ये सारी चीज़ें होंगी। In first class post office, अब जो हमारे फर्स्ट क्लास पोस्ट ऑफिस होते हैं उसमें जो पोस्ट मास्टर होता है, post master himself approved it. अब दूसरे जो पोस्ट ऑफिस होते हैं उसमें तो वो मेमोरेंडम भेजते हैं सुपरिटेंडेंट को अप्रूवल के लिए, बट जो हमारे फर्स्ट क्लास पोस्ट ऑफिस होते हैं वहाँ पर जो पोस्ट मास्टर होता है वो खुद ही उसको अप्रूव कर देता है। No change in memorandum without approval of the superintendent और फर्स्ट क्लास पोस्ट मास्टर। तो जो हमारा मेमोरेंडम है उसमें कोई भी चेंज नहीं कर सकते बिना अप्रूवल के सुपरिटेंडेंट या फिर फर्स्ट क्लास जो पोस्ट मास्टर होगा उसके। तो जो फर्स्ट क्लास पोस्ट मास्टर है या फिर जो सुपरिटेंडेंट है, इन दोनों के अप्रूवल के बिना जो मेमोरेंडम है उसमें कोई भी चेंज नहीं की जा सकती है। While preparing memorandum point to be kept in mind. अब जब हम मेमोरेंडम जो ज्ञापन हमने बताया वो जब बनाते हैं, उसको जब तैयार किया जाता है तो कुछ एक बातें जो ध्यान में रखी जाती हैं। The postal assistant should not be the treasurer of office. तो जो पोस्टल असिस्टेंट है वो ऑफिस का ट्रेजरर नहीं हो सकता है, खजांची कहते हैं जिसे, वो नहीं हो सकता है। If his duty is connected with M O S B sub account department, अगर उसकी duties money order, saving bank या फिर सब अकाउंट डिपार्टमेंट से रिलेटेड हो, उसकी ड्यूटी अगर इन चीज़ों से जुड़ी हुई है, मनी ऑर्डर, सेविंग या फिर एस बी अकाउंट डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई है, तो जो पीए है, जो पोस्टल असिस्टेंट है, वो ऑफिस का ट्रेजरर नहीं हो सकता, उसको खजांची वाली ड्यूटी नहीं दी जा सकती है।
वर्क ऑफ डिलीवरी डिपार्टमेंट, अब जो डिलीवरी डिपार्टमेंट का वर्क होता है should not entrusted to deposit assistant, तो जो हमारा डिपॉजिट असिस्टेंट है उसको ये काम नहीं दिया जा सकता। कौन सा? जो हमारा डिलीवरी डिपार्टमेंट का काम है। Work of sub account department, अब जो हमारा सब अकाउंट डिपार्टमेंट का वर्क है should not entrusted to male assistants, तो जो हमारे मेल असिस्टेंट होते हैं उनको कौन सा काम नहीं दिया जाता, जो सब अकाउंट डिपार्टमेंट का काम होता है वो मेल असिस्टेंट को असाइन नहीं किया जा सकता। द रिस्ट्रिक्शंस ऑफ वन, अब हमने जैसे पढ़ा हमारे पास जो फर्स्ट है कि जो पोस्टल असिस्टेंट होता है जो हमारे मनी ऑर्डर सेविंग या सब अकाउंट डिपार्टमेंट से जुड़ा होता है वो ट्रेजरर का काम नहीं कर सकता है ऑफिस में। तो ये वाली रिस्ट्रिक्शन कहाँ पर अप्लाई नहीं होती, not apply to S Os having not more than two P postal assistants. तो ये वाली जो रिस्ट्रिक्शन है ये कहाँ पे अप्लाई नहीं होती, ऐसे सब ऑफिस में जहाँ दो से ज़्यादा पोस्टल असिस्टेंट्स ना हो। The work will distributed according to establishment of office, अब जो वर्क डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा वो ऑफिस की स्थापना के हिसाब से किया जाएगा। In one department two or more assistants can be employed और two or more departments can be assigned to the same assistant. तो एक ही डिपार्टमेंट में दो या दो से ज़्यादा असिस्टेंट्स यानी कि सहायक कार्यरत हो सकते हैं और दो या फिर दो से ज़्यादा डिपार्टमेंट एक ही असिस्टेंट को, एक ही सहायक को असाइन किए जा सकते हैं, मतलब कि उसको सौंपे जा सकते हैं। क्या मतलब हुआ इसका कि एक ही डिपार्टमेंट में, मतलब एक ही जगह पर एक ही डिपार्टमेंट में दो या दो से ज़्यादा असिस्टेंट्स कार्यरत हो सकते हैं, कि वो एक ही डिपार्टमेंट में दो या दो से ज़्यादा जो एम्प्लॉय हैं वो काम कर सकते हैं और एक ही एम्प्लॉय को, एक ही असिस्टेंट को दो या दो से ज़्यादा डिपार्टमेंट भी असाइन किए जा सकते हैं। तो दोनों ही कंडीशंस वैलिड है, कुछ भी इनमें से किया जा सकता है। इन देयर और in three or more than three hands offices, अब एक तो होते हैं हमारे सिंगल हैंडेड, वैसे ही डबल हैंडेड होते हैं। अब हमारे पास अगर थ्री हैंड्स ऑफिसेज हैं, sub counter assistant and assistant in charge of S B account, तो जो हमारा एस बी काउंटर असिस्टेंट होता है या फिर assistant in charge of S B account होता है, not allowed to hold charge for more than three years and six months. तो जो उसका चार्ज होगा वो किस पीरियड से ज़्यादा नहीं होगा, तीन साल छः महीने से ज़्यादा वो वो वाला चार्ज नहीं संभाल सकता है, उसके बाद उसकी ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। इन डबल हैंडेड ऑफिसेज, अब जो हमारे डबल हैंडेड ऑफिसेज होते हैं, assistant work as S B counter P A, तो जो हमारा असिस्टेंट, जो सहायक एस बी काउंटर पी ए की तरह काम कर रहा है, transferred in every three years, तो उसकी ट्रांसफ़र तीन साल बाद होती है। इन सिंगल हैंडेड ऑफिसेज, अब जो हमारे सिंगल हैंडेड ऑफिसेज होते हैं, S P M should invariably be transferred in every three years, तो जो हमारा एस पी एम होता है, सब पोस्ट मास्टर होता है, उसकी जो ट्रांसफ़र वो भी कितने समय बाद होती है, तीन साल बाद हो जाती है।
Officials in office dealing with money transactions, अब जो ऑफिशियल्स होते हैं जो मनी ट्रांजैक्शंस के साथ डील करते हैं, not kept in same post for long time, तो वो भी सेम पोस्ट के लिए, ठीक है, जो मतलब मनी ट्रांजैक्शन से रिलेटेड पोस्ट है उस पोस्ट के लिए लंबे समय तक वो नहीं रहते हैं उस पोस्ट पर। Their duties should be changed periodically, तो उनकी जो ड्यूटीज़ होती हैं वो चेंज होती रहती हैं time to time. Distribution of work strictly maintain by post master और सब पोस्ट मास्टर। अब जो डिस्ट्रीब्यूशन किया है काम का, जो काम का बंटवारा किया है वो किसके द्वारा मेंटेन किया जाएगा, पोस्ट मास्टर या फिर सब पोस्ट मास्टर के द्वारा। In case sudden illness और एब्सेंस ऑफ पोस्टल असिस्टेंट्स, अगर हमारे पास अगर जो हमारा पोस्टल असिस्टेंट है वो अचानक से बीमार हो जाता है या उसकी एब्सेंस में, arrangement, arrangements made by post master and sub post master, तो इस स्थिति में जो अरेंजमेंट्स किए जाएंगे वो किसके द्वारा किए जाएंगे, पोस्ट मास्टर या सब पोस्ट मास्टर के द्वारा। And orders noted in post masters order book, और जो ये वाले ऑर्डर्स होंगे, जो अरेंजमेंट के ऑर्डर्स होंगे, ये कहाँ पे नोट किए जाएंगे, जो पोस्ट मास्टर्स ऑर्डर बुक होगी वहाँ पर रिकॉर्ड किए जाएंगे। उसके बाद हमारा आता है नॉमिनल रोल, रूल नंबर 4 का सेकंड और थर्ड पार्ट है इसमें। तो हाजिरी रजिस्टर होता है क्या, इसमें क्या होता है, record of postal assistants work in post office on any given day. तो किसी भी दिए हुए दिन में जो पोस्ट ऑफिस में पोस्टल असिस्टेंट होता है उसके काम का ये रिकॉर्ड होता है, maintain in form M S twelve. तो ये किस कौन से फॉर्म में मेंटेन किया जाता है, जो हमारा एम एस ट्वेल्व होता है। Written up by post master temporary और permanent change in duty of any member of the clerical staff. तो क्लैरिकल स्टाफ के किसी भी, अ, जो मेंबर है उसकी टेम्परेरी या परमानेंट ड्यूटी है उसके चेंज होने पर पोस्ट मास्टर द्वारा लिखा जाता है। If office, uh, in office strength of officials more than 25, अब ऐसे ऑफिसेज जहाँ पे ऑफिशियल्स हैं जो उनकी स्ट्रेंथ जो है वो 25 से ज़्यादा है, nominal roll also maintain for postman and village postman. तो ऐसी स्थिति में जो नॉमिनल रोल होगा, जो हाजिरी रजिस्टर होगा, वो पोस्टमैन और जो हमारे विलेज पोस्टमैन है उसके लिए भी मेंटेन किया जाएगा। नेक्स्ट आता है हमारा rule number 5, village sorting list, ग्राम छंटाई सूची। In prescribe form M fifty two will be prepared. तो इसके लिए जो हमारा एम फिफ्टी टू फॉर्म है वो प्रिपेयर किया जाता है। Supplied to each office by sub divisional inspector. तो ये हमारा जो सब डिविजनल इंस्पेक्टर होता है, ये जो हमारी विलेज सॉर्टिंग लिस्ट होती है ये सप्लाई करता है प्रत्येक ऑफिस को, to office to which village postman attached. तो ऐसे पोस्ट ऑफिस जहाँ जो हमारा विलेज पोस्टमैन है वो जुड़ा हुआ है, तो ऐसे पोस्ट ऑफिस को हमारा जो सब डिविजनल इंस्पेक्टर है वो सप्लाई करता है village sorting list. It shows list of villages in beat of each village postman. तो इसमें होता है क्या है, जो हमारी विलेज, अ, सॉर्टिंग लिस्ट होती है, तो इसमें हमारे पास विलेज, विलेजेस जितने भी गाँव होते हैं उनकी लिस्ट होती है जो किसी भी पोस्टमैन की बीट में आते हैं, उसकी गश्त में आते हैं, इन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर, और ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में होते हैं।
List hang up in the post office near sub account assistant table. और जो ये वाली लिस्ट होती है हमारी विलेज सॉर्टिंग लिस्ट, ये कहाँ पे रखी होती है, जो हमारा सब अकाउंट असिस्टेंट का टेबल होता है उसके नज़दीक लगाई होती है। The post master should examine the village sorting list at once in a month. तो जो हमारा पोस्ट मास्टर होता है वो इसका निरीक्षण करता है एक मंथ में, जो हमारी विलेज सॉर्टिंग लिस्ट होती है। उसके आगे आती है हमारी custody of stamps, seals, types and keys, मोहरों, सीलों, टाइपों और चाबियों की अभिरक्षा। Custody of stamps and seals, तो जो हमारी कस्टडी है, जो अभिरक्षा है, वो कौन करता है स्टैम्प्स और सील की। Always locked up when not in use, तो इनको हमेशा लॉक करके रखा जाता है जब ये यूज़ में नहीं होती हैं, जब इनका कोई कार्य नहीं होता है तो इनको लॉक करके रखा जाता है। Every day before close the office, तो प्रत्येक दिन, ठीक है, ऑफिस क्लोज होने से पहले क्या करते हैं पोस्ट मास्टर या sub post master collect all stamps seals. तो जो हमारा पोस्ट मास्टर या सब पोस्ट मास्टर होता है वो सारी स्टैम्प्स या सील्स को कलेक्ट करता है एंड लॉक देम अप, और उनको लॉक करके रख देता है। Except required for use at night, अगर जो नाइट पोस्ट ऑफिस हैं या फिर नाइट में किसी भी स्टैम्प या सील का यूज़ होना है तो उनको छोड़कर बाकी सभी को वो कलेक्ट करके लॉक करके रख देगा। When sorting done at night, तो जब रात में छंटाई होती है, ऐसे ऑफिस जहाँ में रात में छंटाई होती है, स्टैम्प्स और सील्स रिक्वायर्ड, तो जो भी स्टैम्प्स और सील्स चाहिए होती हैं entrusted to senior assistants only. तो जो सीनियर असिस्टेंट होता है वो रिक्वायर्ड जो भी जो भी स्टैम्प्स या सील्स चाहिए हैं वो किसको सौंपी जाएंगी, जो सीनियर असिस्टेंट होगा सिर्फ उसी को सौंपी जाएंगी। Offices having one or more assistant, all stamps seals except required for night use. तो जो नाइट यूज़ के लिए रिक्वायर्ड है, जिनकी ज़रूरत नाइट यूज़ के लिए है, जो रात के लिए चाहिए, ठीक है, उनको छोड़कर जो भी सील्स और स्टैम्प्स होंगी वो प्लेस्ड इन ऑफिस सेफ, तो उनको ऑफिस सेफ में रखा जाएगा in joint custody of post master and assistant. तो उस किसकी जॉइंट कस्टडी में, तो जिसमें हमारे पास जो पोस्ट मास्टर होगा और असिस्टेंट होगा उन दोनों की कस्टडी में, उन दोनों की जॉइंट कस्टडी में उसको जो ऑफिस सेफ होगी उसमें रखा जाएगा। Responsible for joint custody of cash extra, और वो जो कैश होगा उसकी भी जॉइंट कस्टडी होगी उन दोनों के लिए, वो दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होंगे और उन दोनों की जॉइंट कस्टडी होगी उस चीज़ के लिए जो कैश होगा। Assistant in charge of each department, अब जो हमारे असिस्टेंट इन चार्ज होते हैं प्रत्येक डिपार्टमेंट में, personally responsible for safe custody of stamps seals during working hours. तो जो उनके काम के समय होते हैं, जो उनके काम के घंटे होते हैं, वो उस उन समय में जो उनकी कस्टडी होती है, स्टैम्प्स या सील की कस्टडी होती है, उनके लिए वो पर्सनली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Round and oblong money order stamps, post post master unpaid stamps, insurance seal, date and other movable type not in actual use. तो जो भी एक्चुअल यूज़ में नहीं है, कि जिनकी अभी ज़रूरत नहीं है, जैसे हमारे पास राउंड या फिर अबलोंग मनी ऑर्डर स्टैम्प्स हो गई, पोस्ट मास्टर अनपेड स्टैम्प्स हो गई, या फिर इंश्योरेंस सील हो गई, डेट या फिर अदर जो मूवेबल टाइप स्टैम्प्स होती हैं।
तो उनको क्या किया जाएगा, remain in possession of post master. तो उनको भी किसके, अ, अ, कहाँ पे रखा जाएगा, जो पोस्ट मास्टर होगा उसके अधिकार में रहेंगी वो, who is responsible for their safe custody, जो कि उनकी सेफ कस्टडी के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, उत्तरदायी होगा। कस्टडी ऑफ कीज़, अब जो हमारी कीज़ होती हैं, चाबियाँ होती हैं, उनकी कस्टडी, उनकी अभिरक्षा कैसे होगी। Offices where no assistant is employed, तो ऐसे ऑफिसेज जहाँ पर कोई भी असिस्टेंट सहायक कार्यरत नहीं है, all the office keys kept by the post master, तो जितनी भी ऑफिस कीज़ होंगी वो किसके द्वारा रखी जाएंगी, तो जो हमारा पोस्ट मास्टर होगा वो उनको रखेगा। Offices where one assistant employed in addition to post master, तो ऐसे ऑफिसेज जहाँ पर एक छंटाई, एक सहायक होता है, जो हमारा पोस्ट मास्टर होता है उसके साथ एक सहायक होता है, तो उसमें क्या होगा, office keys except cash safe, तो उसकी जो ऑफिस कीज़ होंगी, ठीक है, कैश सेफ की कीज़ के बजाय जो की सिवाय जो हमारे पास ऑफिस कीज़ होंगी, placed in the safe in presence of post master, तो उनको कहाँ पे रखा जाएगा, उनको सेफ में रखा जाएगा, जो हमारी ऑफिस सेफ होगी उसमें रखा जाएगा, in presence of post master. किसकी प्रेजेंस में रखा जाएगा, देख रेख में रखा जाएगा, तो जो हमारा पोस्ट मास्टर होगा उसकी प्रेजेंस में रखा जाएगा। One key of office safe remain in the custody of the post master, तो जो हमारी एक की होगी, जो हमारी ऑफिस सेफ की एक की होगी, वो किसकी कस्टडी में रहेगी, पोस्ट मास्टर की, and other in custody of assistant, और जो दूसरी की होगी वो असिस्टेंट जो सहायक होगा उसकी कस्टडी में रहेगी। For offices in which necessary for post master to open or close any branch of office in absence of assistant, तो अगर जो हमारा पोस्ट मास्टर है उसको ज़रूरत पड़े कि जो उसके ऑफिस की ब्रांच है उसका जो असिस्टेंट है वो एबसेंट है, वो नहीं है वहाँ पर, अगर उसको ज़रूरत पड़े उस ब्रांच को खोलने की या बंद करने की, तो superintendent prescribe that post master will keep during assistant's absence और एनी ऑफ द कीज। तो जो हमारा सुपरिटेंडेंट है वो निर्धारित करेगा कि जब हमारा जो असिस्टेंट है वो एबसेंट है, वो वहाँ पर नहीं है, तो जो उसकी कीज़ है वो पोस्ट मास्टर के पास रहेंगी, except the second key of से सेफ। तो जो सेफ है उस, उसकी की के सिवाय, जो उसकी सेकंड की है उसकी की के सिवाय बाकी जो कीज़ होंगी, बाकी जो चाबी होंगी वो पोस्ट मास्टर के पास रहेंगी। In office which receives or dispatch mail during the night, तो ऐसे ऑफिसेज जो रात के समय जो मेल्स हैं उनको रिसीव करते हैं या डिस्पैच करते हैं, key of mail box kept by mail assistant, तो ऐसी स्थिति में जो हमारे पास मेल बॉक्स की कीज़ होंगी वो किसके पास रखेंगी, वो मेल असिस्टेंट के पास रहेंगी। Offices where more than one assistant is employed, तो ऐसे ऑफिसेज, ऐसे कार्यालय जहाँ पर एक से ज़्यादा असिस्टेंट कार्यरत हैं, each assistant responsible for keys of his department, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, प्रत्येक जो असिस्टेंट होगा, प्रत्येक सहायक जो उसके डिपार्टमेंट की कीज़ होंगी, ठीक है, ऑफिस में सभी को अलग अलग डिपार्टमेंट दिया जाएगा, उसके अपने डिपार्टमेंट की जो की होगी वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। He should keep them in personal custody, और वो उसको अपनी पर्सनल कस्टडी में रखेगा। One of one key of safe remain in personal custody of post master, और जो एक की, एक की होगी सेफ की वो हमारे पास जो पोस्ट मास्टर होगा उसकी कस्टडी में रहेगी। And other keys with the assistant selected for the purposes, और जो बाकी हमारे पास दूसरी कीज़ होंगी वो कहाँ पे रहेंगी, तो जो हमारे जितने भी ब्रांच, ठीक है, जितने भी हमारे पास ऑफिस में ब्रांचेज हैं उनके लिए अलग अलग जो सिलेक्टेड असिस्टेंट्स हैं जिनको काम दिया गया है तो उनकी कस्टडी में वो वाली कीज़ रहेंगी। When registration and parcel boxes have double locks, अगर हमारे जो पार्सल या फिर रजिस्ट्रेशन बॉक्सेस हैं जब उन पर डबल लॉक्स लगे होते हैं, कीज़ ऑफ वन लॉक, तो एक जो चाबी होगी, एक ताले की चाबी आफ्टर ऑफिस आवर्स, तो जो हमारा ऑफिस है, कार्यालय है, उसके काम के समय के बाद जो एक ताले की चाबी वो किसके पास रहेगी, remain in personal custody of post master, तो वो पोस्ट मास्टर की पर्सनल कस्टडी में रहेगी। And other key with the assistant in charge of the department, और जो दूसरी की होगी वो किसके पास होगी, जो इंचार्ज ऑफ डिपार्टमेंट, तो जो उस डिपार्टमेंट का इंचार्ज होगा, असिस्टेंट इंचार्ज होगा, उसके पास रहेगी। Whenever charge of department is transferred from one official to another, तो जब भी हमारे पास किसी भी ऑफिशियल का जो चार्ज होता है वो ट्रांसफ़र किया जाता है, उसको बदली किया जाता है, ऑफिशियल टू अनदर, ठीक है, एक ऑफिशियल से दूसरे ऑफिशियल को बदला जाता है। Stamps, seals, types, keys should be transferred to relieving official, तो जो हमारी स्टैम्प्स होती हैं, सील्स होती हैं, टाइप्स या कीज़ होती हैं, वो भी साथ में ट्रांसफ़र की जाती हैं। Receipt to be taken in relieved official receipt book, और जो हमारी रिसिप्ट होती है इस चीज़ की, ये हमारी जब ट्रांसफ़र किया जाता है तो उसकी जो रिसिप्ट होती है वो कहाँ पे रखी जाती है, जो हमारा रिलीव्ड ऑफिशियल रिसिप्ट बुक है वहाँ पर रखी जाएगी, showing full particulars of the articles transfer. और उस रिसिप्ट में क्या होगा, पूरे पार्टिकुलर्स होंगे, जो भी सामान, जो भी आर्टिकल्स ट्रांसफ़र किए गए हैं, जो भी चीज़ें ट्रांसफ़र की गई हैं हमारे पास, चाहे बुक, स्टैम्प्स, सील्स या टाइप्स या कीज़ हैं, उनके पार्टिकुलर्स उस लिस्ट में होंगे। नेक्स्ट हमारा रूल नंबर 48 का बी पार्ट है सजेशंस एंड कंप्लेंट बुक्स। अब जो हमारी सुझाव और शिकायत पुस्तिका है वो क्या होती है, complaint and suggestion book M S ninety four. अभी होती क्या है, एम एस नाइन्टी फोर जो होती है इसे कहते हैं हम suggestion and complaint book, kept by all post office. तो ये किसके द्वारा मेंटेन की जाती है, किसके द्वारा रखी जाती है, तो जितने भी हमारे पोस्ट ऑफिस होते हैं, चाहे हेड ऑफिस हो, सब ऑफिस हो या ब्रांच ऑफिस हो, सभी के द्वारा ये मेंटेन की जाएगी। Public record any complaints और suggestions regarding any service matter, तो जो हमारी पब्लिक है वो इस पर दर्ज करती है कोई भी शिकायत या फिर कोई भी सुझाव किसी भी सर्विस के रिगार्डिंग, किसी भी सर्विस से अगर कोई उनको सुझाव देना है या फिर उनको कोई भी कंप्लेंट करनी है तो वो इसमें दर्ज करेंगे।
Head of office should examine the book daily at the end of each day. अब जो हमारा हेड ऑफ ऑफिस होगा, जो ऑफिस का हेड होगा, वो डेली के डेली इस बुक को एग्जामाइन करेगा, इसकी जांच करेगा at the end of each day. प्रत्येक दिन के समाप्त होने से पहले वो, मतलब कि वो जब दिन समाप्त हो जाएगा, काम के समय ख़त्म हो जाएंगे, तब वो इसको एग्जामाइन करेगा। Cases of complaints and suggestions in his competence, तो जो भी केसेस या फिर कंप्लेंट्स, जो भी उसकी कंप्लेंट्स या सुजेशंस होंगे, जो भी शिकायतें या सुझाव होंगे जो उसकी कंपिटेंस की, मतलब उसकी क्षमता के अंदर होंगे, decided them and take action, तो उनके लिए वो डिसीजन लेगा और उसके अगेंस्ट एक्शन लेगा, ठीक है, उसके रिलेटेड एक्शन लेगा। Note and sign with date by him, और उसको नोट करेगा और फिर साइन करेगा विद डेट, विद डेट के साथ उसको वो साइन करेगा या फिर उसको नोट करेगा, ठीक है। इन अदर केसेस, और बाकी केसेस में मान लीजिए कि अब जो उसकी कंप्लेंट या सुजेशन है वो उसकी कंपिटेंस के बाहर है, मतलब कि उसकी क्षमता के बाहर है, Forward to his immediate superior, तो उसके अगला जो उच्च अधिकारी होगा वो उसको फॉरवर्ड करेगा फॉर नेसेसरी एक्शन, ज़रूरी एक्शन के लिए, ठीक है, वो उनको फॉरवर्ड कर देगा जो उसके अगले उच्च अधिकारी होंगे। The final decision about cases noted in book, और जो फाइनल डिसीजन होगा जो भी उसकी सुजेशन या कंप्लेंट के रिलेटेड फाइनल डिसीजन आएगा उसको कहाँ पे नोट किया जाएगा, जो हमारी बुक होगी सुजेशन और कंप्लेंट बुक। इंस्पेक्टिंग ऑफिशियल्स, अब जो हमारे जांच करने वाले ऑफिस, ऑफिसर्स होते हैं, जब वो ड्यूरिंग विजिट और इंस्पेक्शन, तो जब भी वो विजिट या इंस्पेक्शन पे आते हैं, examine this book and see the see that post master has taken proper action then sign below the last entry. तो वो एग्जामाइन करते हैं, वो इस बुक की जांच करते हैं और देखते हैं कि जो पोस्ट मास्टर है उसने जो ज़रूरी, अ, इसके रिगार्डिंग कोई एक्शन था वो लिया है या नहीं। उसके बाद वो साइन करते हैं, जो लास्ट एंट्री होती है उसके नीचे वो साइन कर देते हैं। उसके बाद आता है हमारा rule number 50, post masters order book. अब जो हमारी पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक होती है ये क्या होती है, फॉर्म एम एस वन। तो ये हमारा फॉर्म एम एस वन क्या होता है, post master order book. Maintain in head office by post master, तो ये कहाँ पे मेंटेन की जाती है, जो हमारे हेड ऑफिस होते हैं वहाँ पर, और किसके द्वारा की जाती है, जो हमारा पोस्ट मास्टर होता है। Following are recorded in post master record book. अब जो हमारी पोस्ट मास्टर रिकॉर्ड बुक होती है उसमें क्या क्या रिकॉर्ड किया जाता है, कौन कौन सी चीज़ें होती हैं। Result of test is applied to work of any branch, तो किसी भी ब्रांच के लिए जो काम होता है उसके ऊपर कोई टेस्ट किया है उसके रिजल्ट, और work of postman and village postman, या फिर जो हमारे पोस्टमैन होते हैं या फिर विलेज पोस्टमैन होते हैं उनके जो काम होते हैं उनको, उनको रिकॉर्ड किया जाता है। Temporary arrangements made in distribution of work, तो कोई भी टेम्परेरी अरेंजमेंट किया है पो-, पोस्ट ऑफिस में, ठीक है, किसी भी, अ, काम को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए ऑफ पीए जो पोस्टल असिस्टेंट होता है या फिर पोस्टमैन, इन दोनों के काम को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए कोई भी टेम्परेरी अरेंजमेंट किया है in case of their absence, जब वो, अ, एब्सेंट थे, ठीक है, जब वो, अ, एब्सेंस, उनकी एब्सेंस में कोई भी अरेंजमेंट किया है उनके काम को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, तो वो नोट किया जाएगा जो हमारा post master record order book होगी उसमें।
अनयूजुअल ऑकरेंसेज, कोई भी असामान्य घटना हो उसको रिकॉर्ड किया जाएगा। Result of examination of locks, uniforms, stamps, advances etcetera, तो लॉक्स, यूनिफॉर्म्स या स्टैम्प्स एडवांसेस की एग्जामिनेशन, उनकी जांच के जो रिजल्ट होंगे उनको रिकॉर्ड किया जाएगा। Result of quarterly examination of stock of bags, तो जो हमारा बैग्स का स्टॉक होता है उसकी जो क्वार्टरली एग्जामिनेशन होती है उसके रिजल्ट लिखे जाएंगे, रिकॉर्ड किए जाएंगे। Order passed by the post master for regulation of his office, तो जो पोस्ट मास्टर द्वारा पास किए गए ऑर्डर होंगे, ठीक है, उसके जो ऑफिस होंगे उसकी रेगुलेशन के लिए जो ऑर्डर पास किए जाएंगे वो उसमें नोट किए जाएंगे। In sub office error books used in place of this book, तो जो हमारी पोस्ट मास्टर्स ऑर्डर बुक है, इन जब हमारे सब ऑफिस होते हैं उसमें इस जो बुक है इसकी जगह कौन सी बुक यूज़ की जाती है, एरर बुक। तो ये वाला पॉइंट आपने याद रखना है कि एरर बुक की जगह हमारी जो हमारी पोस्ट मास्टर्स ऑर्डर बुक होती है जो सब ऑफिस में, इसकी जगह कौन सी बुक यूज़ करते हैं हम, तो इसमें हमें एरर बुक जो है इसकी जगह यूज़ की जाती है। नेक्स्ट आता है हमारा rule number 17, information not to be made public, तो सूचना जो आम जनता को ना बताई जाए। Outsiders not permitted to examine, तो जो हमारे आउटसाइडर होते हैं, जो बाहरी होते हैं, डिपार्टमेंट के नहीं होते हैं, उनको अलो नहीं है, वो क्या नहीं कर सकते हैं, record of post office any article not addressed to him even though they the article may have been posted by them. तो क्या है हमारे पास कि जो हमारे आउटसाइडर होते हैं वो क्या नहीं कर सकते हैं, वो किस चीज़ की जांच नहीं कर सकते हैं, तो जो हमारे पोस्ट ऑफिस के रिकॉर्ड होते हैं उनकी जांच नहीं कर सकते हैं। कोई ऐसा आर्टिकल जो उनको ना भेजा गया हो, मतलब कि किसी और का आर्टिकल भी वो एग्जामाइन नहीं कर सकते हैं, और दो हालांकि वो ऐसे आर्टिकल्स को भी एग्जामाइन नहीं कर सकते हैं जो उनके द्वारा पोस्ट किया गया हो। Information regarding any article passing through the post, ऐसी इन्फॉर्मेशन, ठीक है, कोई भी आर्टिकल के मतलब कि पोस्ट होने की कोई भी इन्फॉर्मेशन और any transaction connection with any department of post, तो कोई भी ऐसी ट्रांजैक्शन जो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के किसी भी ब्रांच से संबंधित हो, should not given to anyone, तो वो किसी को नहीं दी जाएगी, not belonging to the department, तो ऐसे किसी भी व्यक्ति को नहीं दी जाएगी जो डिपार्टमेंट से रिलेटेड ना हो। Any information received by officers of department, तो कोई भी इंफॉर्मेशन जो डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स हैं उनके द्वारा रिसीव हो, उनको रिसीव होती है, उनको प्राप्त होती है ऑफिशियली, चाहे वो ऑफिशियली हो, और in in discharges of their duty should not be made public, या फिर जो उनकी डिस्चार्जेस मतलब उनकी जो ड्यूटीज़ है उनके डिस्चार्जेस के अबाउट हो, ठीक है, उनके रिलेटेड हो, तो वो भी जनता को नहीं बताई जाएगी। अबव रिस्ट्रिक्शन नॉट एप्लीकेबल बहन, तो ये वाली रिस्ट्रिक्शन जो हमने अभी पढ़ी ऊपर, ये कहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होती है, अगर हमारे पास information is sought by a competent court of law और any magistrate, commissioner of police और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। तो अगर हमारे पास अगर किसी ने जो कोर्ट ऑफ लॉ या फिर मैजिस्ट्रेट या फिर कमिश्नर ऑफ पुलिस या फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में से किसी ने मांगी है तो वो इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवानी है, वो डिपार्टमेंट प्रोवाइड करवाएगा, बाकी अगर कोई और है तो उसको वो इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड करवाई जाएगी।
Remittance of cash and stamps by post, डाक से भेजे जाने वाला रुपया नकदी थैलों में बंद करके भेजना। Remittance in cash, currency notes, all postage stamps sent through post, ठीक है, जब भी हम कैश, करेंसी नोट्स या फिर पोस्टेज स्टैम्प्स पोस्ट के थ्रू भेजते हैं, मतलब कि डाक के थ्रू भेजते हैं, first be wrapped with paper then enclosed in cash bag. सबसे पहले उन्हें हम एक पेपर में रैप करेंगे, एक पेपर में लपेटेंगे उसको, उसके बाद उसको एक कैश बैग में रखेंगे। Should not be kept loose, इसको खुला नहीं रखेंगे। Cloth cash bags should be used in cases, तो जो हमारे कपड़े के कैश बैग्स हैं उनको कब यूज़ किया जाता है, remittance note exceeding 500 rupees currency notes. तो अगर 500 से नीचे वाला, अगर हमारे पास 500 से नीचे है जो रिमिटेंस हम भेज रहे हैं, कैश है, जो करेंसी नोट्स हैं, तो उसके लिए हम क्लोथ बैग का यूज़ कर सकते हैं, जो कैश बैग की तरह हम उसको यूज़ करेंगे। Leather bag should be used amount of currency notes exceeding 500 rupees. अगर हमारे पास जो, अ, करेंसी है, ठीक है, वो 500 रुपीज़ से ज़्यादा है तो हम लेदर बैग यूज़ करेंगे, या फिर हमारे पास उसमें जो हम करेंसी भेज रहे हैं उसमें अगर इंक्लूड जो हमारे कोइंस हैं, अगर कोइन सिक्के भी हैं उसमें, तो हम लेदर बैग यूज़ करेंगे। Leather cash bag locked plus sealed by the treasurer himself with cash seal. तो जो लेदर क्लो कैश बैग होगा, ठीक है, जो हमारा चमड़े का कैश बैग होगा उसको लॉक किया जाएगा, फिर उसके बाद सील किया जाएगा। किसके द्वारा किया जाएगा? जो हमारा ट्रेजरर होगा उसके द्वारा खुद ब खुद किया जाए, खुद करेगा वो, और उसको इसके साथ करेगा जो सील करेगा वो कैश सील के साथ उसको सील करेगा। Cash bag should be packed, closed, sealed by treasurer in presence of sub account assistant. अब जो हमारा कैश बैग है उसको जो उसकी जो पैकिंग होगी उसका जो उसको क्लोज किया जाएगा या फिर उसको सील किया जाएगा ट्रेजरर के द्वारा, तो वो किसकी प्रेजेंस में करेगा, किसकी निगरानी में करेगा, जो सब अकाउंट असिस्टेंट होगा उसकी निगरानी में। And weighted by the latter without any help from any other official, और फिर बिना किसी ऑफिशियल की सहायता से उसका वेट किया जाएगा। When cash और currency notes and postage और other stamps sent to another office are too bulky to go into a cash bag. अब जो हमारी अगर जो हम करेंसी नोट्स भेज रहे हैं, पोस्टेज या फिर अदर स्टैम्प्स जो भेज रहे हैं किसी और ऑफिस को, वो बल्कि साइज़ में, मतलब कि वो साइज़ में बड़ी है तो वो कैश बैग में नहीं आ रही है, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाएगा, then they should be packed in a separate cloth bag, तो उनको एक अलग, अ, कपड़े के थैले में बंद किया जाएगा। The weight of each bag noted in S O slip, ठीक है, प्रत्येक, अ, जो हमारे बैग होगा उसके जो भार होगा उसको एस ओ स्लिप में, बी ओ स्लिप में या बी ओ डेली काउंट जो हमारा डेली काउंट जाएगा या फिर रजिस्टर्ड लिस्ट में, इनमें जो भी केस होगा इन सभी में इसमें से किसी एक में भी उसको, अ, नोट करके भेजा जाएगा।
रूल 33, ये हम क्या हमारे पास disposal of valuable articles found in letter boxes. Letter box में पाई जाने वाली ऐसी वस्तुएं जिन्हें मूल्यदेय के रूप में भेजा जाना चाहिए। द सॉर्टिंग पोस्टल असिस्टेंट, जो हमारा सॉर्टिंग पीए होगा, note the irregularity in error book and show the article to post master. तो इस अनियमितता को जो हमारा पोस्टल असिस्टेंट है, जो हमारा सॉर्टिंग पोस्टल असिस्टेंट है, वो एरर बुक में रिकॉर्ड करेगा और साथ में जो आर्टिकल होगा वो किससे दिखाएगा, जो पोस्ट मास्टर होगा उसको दिखाएगा। आर्टिकल विद फॉर्म 51, तो जिस आर्टिकल के साथ फॉर्म 51 लगा हुआ है, filled up by the sender, जिसे सेंडर ने भरा हुआ है, should be made over the, uh, should be made, made over to registration and parcel department. तो उसे किसे सौंप दिया जाएगा, तो उस आर्टिकल को रजिस्ट्रेशन और पार्सल डिपार्टमेंट को सौंप दिया जाएगा under acquittances in error book. और एरर बुक में नोट करके जो रजिस्ट्रेशन और पार्सल डिपार्टमेंट है उसको सौंप दिया जाएगा। The article should be disposed by registration and parcel assistant as if presented at window. तो उसके बाद जो हमारा अग-, जब हम, जो आर्टिकल है जिसके साथ फॉर्म 51 लगा है उसको रजिस्ट्रेशन और पार्सल डिपार्टमेंट को सौंप दिया। उसके बाद जो आर्टिकल होगा उसका निपटारा किसके द्वारा किया जाएगा, जो रजिस्ट्रेशन और पार्सल असिस्टेंट होगा उसके द्वारा किया जाएगा। If it is fully prepaid with postage और registration fees, value payable fees attached with M O fifty one form duly filled up. तो अगर जो आर्टिकल है जो आपने बिना मतलब लेटर बॉक्सेस में डाल दिया है, जो वैल्यू पेबल होना चाहिए था उसको लेटर बॉक्स में डाल दिया, अगर वो फुली प्रीपेड है, पोस्टेज स्टैम्प के साथ उसका पूरा पूरा भुगतान किया गया है, उसके ऊपर रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, वैल्यू पेबल फ़ीस लगी हुई है और साथ में जो M O fifty one form है उसको भी अटैच किया गया है, वो भी ड्यूली, अ, भरा हुआ है, तो the usual receipt to sender, तो जो सामान्य रिसिप्ट होती है जो सेंडर को दी जाती है, तो उसको कहाँ पे जो सॉर्टिंग असिस्टेंट को दी जाएगी और फिर वो एरर बुक में उसको पेस्ट करेगा, ठीक है, कि किस चीज़ के लिए पेस्ट करेगा, जो रेगुलरिटी है उसके अगेंस्ट, ठीक है, उसकी एंट्री के लिए उसको भी साथ में रिसी-, वो पेस्ट कर देगा। If article insufficiently paid और without M O fifty one form, तो जो आर्टिकल है अगर वो इनसफिशिएंटली पेड है, मतलब कि आधा अधूरा पेड किया है वो और उसके साथ M O fifty one form नहीं लगा है, return to sender if sender's address available. तो यदि जो सेंडर है उसका एड्रेस अवेलेबल है तो उसको सेंडर को वापस कर दिया जाएगा थ्रू पोस्टमैन, पोस्टमैन होगा उसके थ्रू उसको वापस कर दिया जाएगा। If sender's address not available article return to sender through R L O. अगर जो आप, जो सेंडर है उसने अपना एड्रेस नहीं लिखा है तो ऐसी स्थिति में जो आर्टिकल है वो आर एल ओ को भेजा जाएगा, उसके थ्रू उसकी, अ, जो रिटर्न है वो सेंडर को की जाएगी। In both cases suitable remark made on article and defaced postage stamps affixed on it. और दोनों ही सिचुएशंस में उसके ऊपर एक सूटेबल रिमार्क लिखा जाएगा कि किस वजह से इसको, इसके साथ जो इसका निपटान किया गया है, कैसे किया गया है, जिस भी तरीके से किया गया है निपटान उसकी वजह लिखेंगे, उसके लिए रिमार्क देंगे और साथ में जो उसके ऊपर पोस्टेज स्टैम्प्स लगी होंगी जो भी चिपकाई गई होंगी उनको डिफेस किया जाएगा, उनको विरूपित कर दिया जाएगा।
नेक्स्ट है हमारे पास yearly village return rule number six, वार्षिक ग्राम विवरणी, और ये किस फॉर्म पे बनती है? M S eighty eight form पे। Return kept by sub accountant during first fourteen days of February month each year. तो ये जो रिटर्न होती है विलेज ईयरली विलेज रिटर्न होती है, किसके द्वारा रखी जाती है, ये किसके द्वारा कैप्ट की जाती है? जो सब अकाउंटेंट होता है। और कब की जाती है? जो हमारा फेब्रवरी मंथ होता है उसके फोर्टीन डेज, जो पहले फोर्टीन डेज होते हैं उसमें first February to fourteen February तक। It contains number of articles, तो इसमें क्या होता है, नंबर ऑफ आर्टिकल्स होते हैं प्लस उसके साथ जो मनी ऑर्डर्स होते हैं रिसीव, जो रिसीव होते हैं daily for delivery in each village. प्रत्येक विलेज में डिलीवरी के लिए जितने भी आर्टिकल रिसीव होते हैं प्लस उसके साथ जो मनी ऑर्डर रिसीव होते हैं within the delivery jurisdiction of the office. तो ऑफिस का जो डिलीवरी ज्यूरिडिक्शन है, जो भी उसका एरिया पड़ता है, उसमें जो भी आर्टिकल्स और जो भी मनी ऑर्डर रिसीव होते हैं उनकी संख्या, ठीक है। First column name of villages group according to beat. अब जो इसमें फर्स्ट कॉलम होता है उसमें क्या होता है, इसमें विलेजेस के नाम होते हैं, ठीक है। उनको कैसे ग्रुप किया जाता है? अकॉर्डिंग टू बीट। तो गश्त के अनुसार उनको ग्रुप किया जाता है, उनका ग्रुप बनाया जाता है। Name of postman written above each group, और जो पोस्टमैन होता है उस बीट का, उसका जो नाम होता है उन ग्रुप के ऊपर लिखा जाता है। And total should be made for each group, और उसके बाद जो टोटल होता है, ठीक है, जितने भी ग्रुप बने होते हैं उनका टोटल किया जाता है। विलेजेस इन अनफिक्स्ड बीट, तो ऐसे विलेजेस जो किसी फिक्स्ड बीट में नहीं आते हैं, मतलब उनकी कोई निर्धारित बीट नहीं है। एंटर्ड इन रेड इंक, तो उनको रेड इंक में इंटर किया जाएगा। Villages having letter boxes, villages जिनके पास लेटर बॉक्सेस हैं, जहाँ पे लेटर बॉक्सेस लगे हुए हैं, उनके आगे, उनके जो नाम के आगे क्या लिखा जाएगा, एल बी लेटर का यूज़ किया जाएगा। Adding P if they are provided with changeable plates, अगर उनके साथ उसके बाद क्या किया जाएगा, अगर उनके ऊपर चेंजेबल, चेंजेबल प्लेट्स हैं, मतलब कि चेंजेबल प्लेट्स होती हैं जैसे उनको बदला जाता है, जैसे हमारे पास टाइम पीरियड की प्लेट्स हो गई जो मान लीजिए नौ से पाँच या फिर ऐसे जो उनके ऊपर प्लेट्स लगी होती हैं उनको चेंज किया जाता है। तो ऐसे जो भी लेटर बॉक्सेस होंगे उनके साथ जो लेटर लिखा जाएगा वो क्या लिखा जाएगा, पी ऐड किया जाएगा। As soon as completion is over, जब उनकी जो हमारी फर्स्ट से फोर्टीन फरवरी तक जो कंप्लीट हो जाता है, इट शुड बी टोटल्ड। फिर उसके बाद पूरे की जो भी अपने total number of articles money orders उनका टोटल किया जाता है। उसके बाद पोस्ट मास्टर उस पर साइन करता है और उसको फॉरवर्ड कर देता है जो हमारा सब डिविजनल इंस्पेक्टर होता है उसको। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो हम आज यहीं तक करते हैं, आप इसको पढ़ लीजिएगा। उसके बाद हम आपका जब रिवीजन करवाएंगे तो इसमें से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका अलग से आप PDF प्रोवाइड करवाएंगे और साथ में आपको वो समझा भी देंगे और आपका रिवीजन भी हो जाएगा, जो इंपॉर्टेंट होगा वो भी आपको पता चल जाएगा। फिलहाल आप इनको एक दो बार इनको रिवाइज़ करिए, इनको एक दो बार पढ़ लीजिए। ठीक है, इससे ज़्यादा आपको इनको याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप बस इसको कहानी की तरह याद कीजिए, थोड़ा सा पढ़ लीजिए। ठीक है, आपको समझ आ जाए कि होता क्या है और कैसे होता है। ठीक है, इसके बाद जो हम इम्पोर्टेंट होगा वो आपको अलग से भी प्रोवाइड करवाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।